जय श्री कृष्णा, राधे राधे। वैदिक ज्योतिष के अनुसार जो आकर्षण के, प्रेम के प्रतीक हैं वो शुक्र ग्रह हैं और शुक्र ग्रह ही व्यक्ति को जीवन में खुशियां देते हैं, सुख देते हैं, वैवाहिक जीवन अच्छा होता है और यहाँ तक कि व्यक्ति बहुत ज़्यादा उनका व्यक्तित्व आकर्षक होता है। यानी शुक्र जीवन में भौतिक सुख सुविधाओं के साथ विलासिता की प्रवृत्ति को भड़काते भी हैं। लेकिन अगर शुक्र गड़बड़ हो जाए तो व्यक्ति चारों तरफ से परेशान हो जाता है, उसके पास कुछ नहीं होता या फिर सब कुछ होते हुए वो सुखों को भोग ही नहीं पाता। तो आज हम आपको शुक्र ग्रह को बेहतर करने, शुक्रवार के दिन एक छोटा सा प्रयोग करने की बात बताएंगे। तो चलिए आज जानते हैं विस्तार से। अगर शुक्र अशुभ हो जाए तो आर्थिक कष्ट के साथ स्त्री सुख में कमी भी करता है और मधुमेह या फिर आपको यूरिन संबंधी परेशानी भी देता है। यहाँ तक कि गर्भाशय संबंधी परेशानी या गुप्त रोग होने की संभावना बढ़ा देता है। लेकिन अगर शुभ हो जाए तो जीवन में खुशियाँ आता है, सुख सुविधाएं मिलती है, धन की मुश्किलें कभी नहीं होती, माँ लक्ष्मी कृपा बरसाती रहती हैं। अब शुक्रवार का जो दिन है वो माँ लक्ष्मी का दिन है, तो इस दिन अशुभ ग्रहों को बेहतर करने के लिए विशेष प्रयोग किए जाते हैं। और आज हम बात करेंगे इलायची की। इलायची जो शुक्र ग्रह से संबंध रखता है और शुक्र का मंत्र जप करने से, इलायची का प्रयोग करने से जीवन की हर समस्याओं से आप बाहर निकल सकते हैं और हर मनोकामनाओं को पूरी भी कर सकते हैं। तो चलिए आज एक खास उपाय जानते हैं। सबसे पहले तो शाम के समय आप जब आप दिया बाती करते हैं, इसके बाद तीन हरी इलायची अपनी हाथ में ले लें। घर के पूजा स्थल पर ही आप बैठ जाएं, माँ लक्ष्मी के सामने शांत रहकर बैठिए। अब फिर माँ लक्ष्मी को आप तीन इलायची हाथ में लेकर उनको भेंट कर दें। इसके बाद माँ लक्ष्मी का मंत्र जप कर सकते हैं या फिर शुक्र का मंत्र जप करें, ओम द्रांग द्रिंग द्रोंग सह शुक्राय नमः या फिर ओम सुंग शुक्राय नमः। आप माँ लक्ष्मी का मंत्र भी जप कर सकते हैं, ओम श्रीं श्रेय नमः। इसके बाद सभी इलायची को अपने दाएं हाथ की मुट्ठी में ले लें और मुट्ठी बंद किए हुए घर के बाहर जाएं और फिर तीन बार उल्टा घूम जाए, चक्कर लगाएं। अब पूजा घर यहाँ फिर आप अपनी बालकनी में छत पे आराम से बैठिए और अपनी जो भी परेशानी है उसको बोलिए। उसके बाद मुट्ठी में जो आपने इलायची रखा है वो मुट्ठी में ही रहेगा। अब बोलने के बाद परेशानी समस्या मुट्ठी को खोलें और तीन बार फूंक मारें। अब इस इलायची को किसी भी स्टील या फिर कोई भी चीज़ का धातु का कटोरी में या आप चाहे तो धातु के दीपक में रख कर घर के मुख्य दरवाजे पर ले जाकर इसको जला दें।
और जब जल जाए अच्छी तरह से कपूर के सहारे ही जलाइएगा, तब बचे हुए राख को किसी पौधे की मिट्टी में डाल दें। आप चाहें तो तुलसी के पौधे की मिट्टी में भी डाल सकते हैं। और अगर कोई पौधा ना हो तो बहते जल में या फिर आप कहीं भी अच्छे जगह प्रवाहित कर दें या मिट्टी में दबा दें। कुछ ही दिनों में जीवन की हर मुश्किलें समाप्त होगी, खुशियां आएंगी। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव। धन्यवाद।